हेलो students, आज हम लोग देखेंगे इमोशन का James Lange theory of emotion. Okay, तो सबसे पहले मैं बता दूं कि विलियम जेम्स नाम के जो फर्स्ट साइकोलॉजिस्ट थे जिन्होंने इमोशन के बारे में आ, कुछ थ्योरीज देना शुरू किया, एक्सपेरिमेंट शुरू किया। उसके बाद कार्ल लैंग जो है ये डेनिश साइकोलॉजिस्ट थे और वो भी सेम कंक्लूजन पे पहुंचे। आ, क्या पहुंचे वो हम लोग बात करते हैं। तो इसीलिए इन दोनों साइकोलॉजिस्ट के नाम पे James Lange theory of emotion रखा गया। अब ये थ्योरी कहती क्या है, इमो इसको एकदम बिल्कुल याद रखिए, की पॉइंट्स मैं बताती हूँ। Emotions begin with subjective feeling which is then transmitted to the rest of the body through the autonomic nervous system. इसमें दो चीजें बहुत इंपॉर्टेंट है कि एक तो हम देख रहे थे कि इंडिविजुअल डिफरेंस होता है, अलग-अलग लोग अलग-अलग तरह से इमोशनल फीलिंग्स को इमोशन को फील करते हैं, तो ये सब्जेक्टिव फीलिंग है, लेकिन सब्जेक्टिव फीलिंग है और उसके बाद जो है इमोशन ट्रांसमिट होता है पूरे बॉडी में एटोनॉमिक नर्वस सिस्टम के द्वारा। तो एटोनॉमिक नर्वस सिस्टम क्या करता है, response to stimulus through physiological changes और muscle activities which then send messages to the cortex to the to produce emotional feelings. अब ये ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम जो है वो बॉडी में मसल चेंजेस करता है, मसल एक्टिविटीज करता है, फिजियोलॉजिकल चेंजेस होता है। जैसे हम गुस्सा हो, होने लगे तो हमारा बॉडी कांपने लगता है, हमें पसीना आने लगता है, ऐसे ही बहुत कुछ। तो उसके बाद जो है हमारा ये जो मैसेज है मसल एक्टिविटीज के द्वारा जो फिजियोलॉजिकल चेंजेस हुआ है, ये हमारे ब्रेन के कॉर्टेक्स में मैसेज जाता है और वहां पे हमको पता चलता है कि हमें क्या फील हो रहा है, इमोशनल फीलिंग्स आ रही है। जो गट फीलिंग वाली बात होती है, हमें फील होता है कि कुछ अच्छा हो रहा है, कुछ बुरा हो रहा है, ये जो गट फीलिंग है इसको भी James Lange theory of emotion describe करता है। जैसे for example sound of ambulance siren, जब हम रोड पे जाते हैं तो हमारा हार्ट बीट फास्टर हो जाता है, हम डरते नहीं हैं बल्कि हम चिंतित होते हैं, हमें इमोशन आता है केयरिंग का या थोड़ा सा घबराहट का। अब इसको शॉर्ट में कैसे समझाया गया है याद रखिए फ्लो चार्ट में कि presence of emotion provoking stimulus, मतलब इमोशन स्टिमुलस जो है जब सबसे पहले प्रेजेंट होता है, उसके बाद क्या होता है, perception of emotion provoking stimulus, मतलब इसको परसीव करता है, ब्रेन परसीव करता है स्टिमुलस को। उसके बाद क्या होता है, इमोशनल बिहेवियर, जब ब्रेन परसीव कर लेता है तो हम बिहेवियर शो करते हैं, जैसे एंगर हुआ या दुख हुआ, डिप्रेस जो भी है, फीलिंग्स, उसको हम बिहेवियर में एक्सप्रेस करते हैं। उसके बाद होता है conscious experience of the emotion. Behaviour show करने के बाद हम देखते हैं, हम, हमें महसूस होता है कि हम, हम ये इमोशन से, से गुजर रहे हैं। अब इसका क्रिटिसिज्म भी देख लीजिए। क्रिटिसिज्म क्या है कि physiological changes are slow but emotions are immediate. हमें अगर कोई किसी को थप्पड़ मारता है वो तुरंत रोने लगता है और उसे बहुत बुरा लगता है, लेकिन फिजियोलॉजिकल चेंजेस, ये तुरंत इमोशन हुआ, लेकिन फिजियोलॉजिकल चेंजेस जो होते हैं वो स्लो होते हैं, यानी इमोशन फास्ट है, तुरंत होता है। तो ये क्रिटिसिज्म है इस थ्योरी का। मेनी डिफरेंट इमोशंस में show same physical changes. For example, जैसे मैंने पहले ही बताया कि अगर कोई सुखी है, बहुत ज्यादा सुख मिल जाए या बहुत ज्यादा दुख मिल जाए, दोनों में सेम फिजिकल चेंजेस आती हैं। तुरंत आँसू निकल आते हैं और या हँसी है या कोई भी इमोशन है तो सेम फिजिकल चेंजेस हो सकते हैं कोई डिफरेंट इमोशंस पे। इसके अलावा है कि stimulation in cortical area of brain result in experience of emotion without accompanying any physiological changes. इसका मतलब है कि ब्रेन में जो कॉर्टेक्स एरिया है उसमें ब्रेन जो है वो एक्सपीरियंस करता है इमोशन को, लेकिन उसका फिजियोलॉजिकल चेंजेस से कोई लेना देना नहीं है। परसेप्शन ऑफ इमोशन का फिजियोलॉजिकल चेंजेस से कोई लेना देना नहीं है कॉर्टेक्स में। तो ये कुछ क्रिटिसिज्म है James-Lange Theory की। Thank you.